नवश्कार मैं हूँ मॉनिका आरिये, नवजाज शिशों को बचानी की मोहिम पालोना में आपका स्वावत है, एक बहुत ही हैरतंगेज खबर हमारे पास जारखन के सिम्डेगा से आ रही है, वहाँ एक माइनर गण, यानि की एक ऐसी लड़की जिसकी उम्र 18 साल से कम है, वो उसे लेबर को पेल होता है, और वहाँ उस बच्चे को जन देती है, लेकिन उसके साथ जो कंसीव करने से लेकर बच्चे को जन देने तक जो परिसेतिया है, वो बहुत ही परिशान करने वाली हैं, और वो कहीं न कहीं परशासनिक लापरवाही को भी उजागर करते हैं, इस सींडेगा मेडिया के साथ ही विकासी नवश्काद आपका पालोना के समझ पर सवागत है. धन्यवाद मैम यह सबसे पहले विकासी है आपके जानना चाहेंगे कि यह लड़की हॉस्पिटल तक कैसे पहुंची कैसे उस बचे का जन्मुहाई इसके बारे खोड़ा सबता है जैसा कि मुझे जानकारी मिली है पाकर टार ब्लोक है हमारे सिम्ठेगा जिला का वहां पर एक केसलपूर पंचायत का एक सुदूर गाउं है वहां की चोदा बर्से नावाले इक अपने बीमार भाई जो की आग से जल गया है उसे देखने के लिए पहुंच हो जाओ तब जाकर वह उसकी कहने पर वह भरती हुई उसे ब्लड की कमी थी उसे ब्लड मुहाया कराया गया उसके ब्लड चड़ी फिर जाकर उसने एक स्वस्त बच्चे को जन दिया जिसका वजन करीब 2 किलो 400 ग्राम यह सुनने में आ रहा है कि जो बच्ची है मतब यह जो लड़की है जिसने बच्चे को जन दिया यह खुद माइनर है और 14 साल ही इसके उम्र है तो जो कंसीब किया उसने क्या यह उसके साथ जबरदस्ती हुई थी पिर आजकल जो दिखने में आता यह लोग भी कहते हैं जिसके बारे में कि यह अफियर हो जाता है और फिर 20 या 22 साल का एक लड़का है जैराम लोहरा नमक है उसने उसे डरा रंका कर उसे दुसकर्म की घटना को अंजाम दिया और उसे यह भी कह दिया कि तुम किसी को नहीं बताना वरना तुम्हारे साथ कुछ गलत और भी होगा तो फिर लड़की को लगा कि नॉर्मली मतलब पड़े लेके परिवार कर नहीं कि बच्चे घबरा जाता हूं को समझ में भी नहीं आता है कि क्या हो रहा है उनके साथ इसकूल आटवी की छात्रा थी इसकूल जाना बंद कर दी उल्टियां बगर होने लगी जब सारेरिक भदला हुआ तब उसकी मा उससे पूछने लगी फोर्स करने लगी कि आखिर हुआ क्या है तब भी वो कुछ नहीं बता पाई कुछ नहीं बताना चाहिए तब जब उसकी मा मारने पिटने की तरह डराने लगी तब जाकर उसने बताया कि गाओं के ही जैराम नामका की युवक उसके साथ गलत किया था जिसके बाद वो गरजिया ने उनको बताया तब जाकर गाओं में एक ततकालिक बैठक हुई कि उसके साथ ऐसी घटना है वो गरवती है क्या करनी है तब वो लड़का सीधे मुकर गया अच्छा मुकर गया कि मैं साधी नहीं करूंगा इस ठीक है शादी तो वैसे भी नहीं हो सकती थी क्यों कि इस बच्चे का क्या हो जब यहां पर एक गलती हुई कि गाओं वाले चाहते तो इसको बैठक करने के बाद जब वो नहीं माना तो इसकी सूचना थाना जदा दूर नहीं है वहां पर जाकर वो लोग सिकायत कर सकते थे तुरत उसके उपर मामला दर्ज होता जो होता लेक गया कुछ माना कर दूसरा साधी करके या फिर दूसरी लड़की लेकर भागा यह चीज हम किलिर नहीं हुपाएं लेकिन वह किसी और के साथ वह यहां से फरार हुआ है अब परिवार वाले की स्थिति ऐसी है कि गरीविक्दम गरीब परिवार है उलों ने लालन पालन किया उस बच्ची को जो भी है उसको रखा घर में इसकूल छुड़वा दिया गया रहा है तब जाकर यह 24 तारी की घटना है 24 दिसमबर लेकिन डेड़ महिना पहले उसका चोटा भाई आग से जल गया जैसा कि हमें सुचना मिला है कि वो लोग दो भाई और दो बहन है यह 14 साल क की बड़ी बहन है इससे छोटा वाला एक भाई है और जो सबसे चोटी वाली बहन है वो डो साल की हुई तो वही भाई जो आग से जल गया था वो डेड़ महिना से इलाज रहा थे तो उसकी को देखने के लिए आई थी इसी बीच उसको लेवर पे शुड़़ू और सबसे परिस्चिती इतनी बूरी रही कि अगर देखा जाए तो कहीं ने कहीं इस वर उसके साथ रहा क्योंकि हॉस्पिटल जो हमारे सिम्डेगा है उसमें एक भी महिला चिकिस्तक विगत आज पांचमा दिन है आज भी नहीं थे पांच दिन से एक भी महिला चिकिस्तक नहीं है उसे अपग्रेड वन के अपने आप में बहुत बड़ी लापरवाही है कि वहां सिम्डेगा जिले में आज के दिन में क्योंकि गाउं से बहुत सारी महिला ऐसी है जो बच्चे को जन देने के लिए वो वहां अस्पतार पहुस्ती होंगी और वहां पर इतना सफर क करके आएंगे और देखेंगी कि वहां पर एक बीजिट्रक नहीं है यह इस पर कैसे उन्होंने जो भी वहां के सिविल सर्जन है बिना कोई प्रवस्था की कैसे उनको छुटी दे दिए हैं यह है जैसे हमने सिविल सर्जन से संबन में दुरूब कौल से बात किया मुलाकात तो नहीं तो उन्होंने कहा कि स्वदर स्पताल में सुस्मा टोपो ममता मधुबाला कुजूर और एक बेला फ्रांसिस का एकका यह तीन डॉक्टर है इनको रिलेजिस ले किया गया क्योंकि जो सिंडेगा में कारेरत थी डॉक्टर जमुना कुमारी जो जिसका रांची ट्रां पर उन डॉक्टर वहां पर उन डॉटी आ जाती है और उसके बाद की रिलीव करते तो वो ज्यादा बहता रहता एक भी डॉक्टर वहां नहीं पहुंची और टीनों डॉक्टर को वहां से रिलीव कर दिया गया यह मुझे लगते हैं कि इसके खिलाब पर प्रशासनिक पर जरूर कोई एक्शन लेने की जरूरत है तो यह निश्ची तोर पर वो जो नार्स है जिनोंने इस बची का की डिलीवरी करवाई है वो बहुत पशंसा की पांतर हैं कि उन्हों ने उसके लिए ब्लड का भी अरेंजमेंट किया और पिर उसका ब्लड की ब्लड की बात ऐसी है हम दो मीडिया से हैं लेकिन हमारा भी रक्तदाता विंग करके एक मुहिम चलाते हैं जो की लोगों को रक्त मुया कराते हैं सिम्डेगा ब्लड डॉनर से हैं यह हमारे दो ग्रूप है अल्फला सोसाइटी है यहां पर तीन ऐसे सोसल वरकर हैं जो की वाट्सप ग्रूप में क्रियेट किया हुआ है लोगों को रक्त मुया कराते हैं तो रक्त की तो कमी सिम्रेगा मेंसाइद हमनही shock नहीं हो पाती है दूपा है इतना दिन तक नहीं पता चला नहा आंगनबाडी कार्ड है जबकि इस मामले में पहले महिना से बहुत बढ़ी चूक है जबकि यह उनकी ड्यूटी है कि जैसे कोई भी एरिया में अगर कोई गर्वती है तो उसका वो कार्ड बनाया उसको प्रॉपर मेडिकल कियर मीले अटेंशन मिले यह सब बहुत ज़रूरी ह और उनको सरकार की स्कीम से भी जोड़ना है जी और जैसे वो इस दायरे में आती तो शाहिए सीड़ूरी को भी इस घटना की जानकारी देनी चीज़ी क्योंकि यह पॉक्सों का भी मामला है अब इसमें सीड़ूरी की भी लापरवाई है कि बच्चे का जन्म चोबीस तारी कल साम में हम जब दूसी के चेर्में से बात किया और उन्होंने का कि मामला संग्यान में आया है हम आज रात को ही मामला दर्ज कर देंगे साइद अभी मैं कंफर्म नहीं हूँ मामला दर्ज हो भी मेरे पास जो लेतिस्ट जानकारी है जो अभी थोड़ी देर पहले मुझे म हम कहेंगे तो सबसे पहले बात की इसमें की लापरवाई है जिला प्रसाशन की लापरवाई है स्वास्त विभाग की लापरवाई है पूलिस प्रसाशन भी स्वाता पन्यान ले सकी थी तो सबसे बड़ी लापरवाई हुई है उसके इसके लिए इस्वर के इस्वर ही मददगार साबित वाई अभी तक अगर इसके उपर अगर मामला दर्द नहीं हुआ इस मामला में तो यह दुखद है कि उस पीडिता को अभी तक न्याय चाहिए वो बार बार चीख-चीख कर कह रहे हैं कि मुझे न्याय चाहिए जो अदमी मेरे साथ ऐसा किया है उसे सक्त सजा दे लेकिन पुलिस प्रसासन का यही कहना है कि मुझे आवेदन आएगा तो करेंगे अब CWC अगर स्वता संग्यान ले सकती है इस मामले का लेना चाहिए उनको लेती रही है पहले भी इस तरह के मामले हुए है जहां CWC ने मीडिया मे आई रिकोर्ट का संग्यान लिया है और पुलिस को पॉप्स को इस केस को दर्ज करने के निदेश दे सकती है मैं आपका बहुत शुक्रीया दा करना चाहूंगी क्योंकि आप ही ने इस केस को यही केसा आपी सबके सामने लेकर आये नहीं तो किसी को इसके बारे में पता भी डर रही थी, उसे मैंने मीडिया के सामने लाया, और प्रसासनिक अस्तर पर प्रदादिकारियों को भी मैंने इसकी सूचना दी, तब जाकर अभी बात तो मीडिया के सामने आई, आज के अख़बार में फ्रेंट कवर लगी हुई, लेकिन हम इसे दो दिन पहले ही, हम इसे कव पर कर चुके हैं, लेकिन पिडिता को न्याय मिले, यह हमारी सोच है, यह बहुत जरूरी है, और क्योंकि आपने सभी से बात भी की है, CWC से भी आपकी कल बात हो गई है, तो मुझे लगता है, आज नहीं तो कल इसमें, निश्य तोर पर पॉक्सों के मामले में केस जरूर जोगा और इसके लिए भी आप सादुवाद के पात्र है, उस बच्ची को आपने वैसे भी हल्प किया है, उसके लिए ब्लड भी अरेंज करवाया है, जैसा करनात आपने बताया था मुझे, तो यह जो संबेदना है, इनको जिन्दा रखना बहुत जरूरी है, आप वहां क पत्रकार हैं, तो यह मामला इसकी पनेने दे तक जरूर पहुचना चीज़, यानि कि जो दोशी है, उसको सजा जरूर होने चीज़, बहुत अच्छी बाट है कि एक बच्चा जो एक लव जीवन था, वो बच गया इस कावायाद में नहीं तो शायद, आज हम लोग एक मिला, इस पर चर्चा कर रहे होते हैं, तो दुख लगता है, कम से कम इस परिवार पढ़े लिखे नहीं, लेकिन इन्हों ने वुस चीज़ को समझा कि जबकि इन्हें दो पता चल गया कि वो गर्वती है, तो उसे समहाला, नो महीने तक उस बच्चे को समहाला, नहीं तो द आज कल देखा जाए, तो पढ़े लिखे लोग ही इस तरह की गलतियां दिकांस करते हैं, कि उस बच्चे को उन्होंने समाला, आज वो स्वस्त बच्चे को जनम दी है, और बच्चा देख कि वो खुस तो है, लेकिन दुख तो इस बात कहे कि उसका पीता नहीं है, तो शायद और भी इस तरह जो बच्चे अबंडन हो रहे हैं, या फिर वो जिनके शव मिल रहे हैं, इन घटनाओ को भी रोका जा सकता है, जरूरत है कि हमारा समाज और जो परभावशाली और कहना चाहिए कि जो जिम्मेदार लोग हैं, वो अपना दाइत वो ठीक तरीके स पूरा करें, अगर वो अपना दाइत व ठीक तरह से पूरा करने लंगे, तो काफी मदल मिल सकती है, कल कारवाई भी लंब होती, लेकिन मैं सिम्डेगा विधायक भूसन बाड़ा जी को भी धन्यवाद दूँगा, क्योंकि मैंने उन्हें कॉल करके, पच्चीस दिसंबर को उनके हां में बुगलाया गया था, क्रिस्मस पाटी पर, तो मैंने उनको बरबली बताया था, लेकिन वो भीड़ भाड़ के चलते, वो समझ नहीं पाया था, लेकिन कल मैंने उन्हें कॉल किया, आपको कॉल करने से पहले, उन्हें तुरट डीसी सिम्डेगा से बात किये, और कहा कि इस मामले में कारवाई हो, दोसी चाहिए कोई यह बचना ही चाहिए, उसी के फॉलो अप के रूप में, आज डीसी ने मीटिंग की है इस मामले में, यह जानतारी में आया है मेरे, बस यह है कि अब इसमें केस भी तर जो कारवाई भी हो, और इस बच्ची को सपोर भी मिलना चाहिए, क्योंकि इसने बहुत कम उम्र है और अभी बच्चे को जन दिया है, एनिमिक भी है, तो इसको फिनेशल और बागी जो मेडिकल केर जो भी बहतर है, वो मिलना चाहिए वहाँ पर और इसको जस्टिस भी मिलना चाहिए, यह बहुत ज़रूरी है, अच्छ पिछली बार पालोना के पहल पर ही, सिम्डेगा में जो DSW थी, उन्होंने, उनको मैंने आपकी बात रखी थी, तब उन्हों को समझ माया था, और वो नुकर नाटक डल, जंसंपर्क विभाग से टाई अप करके, गाउं गाउं इसके बारे में जोहरुता फेला रहे थी, ल अब ही देखा जाए, तो सेफ सुरेंडर को लेकर, जैसल पीएस एक बहुत बड़ा लीड होता, क्योंकि वहाँ पर महिलाओं का शमू है, अगर जैसल पीएस के तुरू, अगर वहाँ जागरुकता फलाए जाए, उनकी जो मन्तली बैठक होती है, या पिर कभी भी होती है, तो उस पर इस पर चर्चा हो, इसको जीला प्रसासन को ध्यान देना चाहिए, कि महिलाओं को अगर और करें, तो वह अपने समाज के और करेंगी, लेकिन इस मामले में उदासीन रवया है, जिसके कारण हमारे यहाँ लगाता, वी गट आठ दिन, दस दिन पहले भी गटना और सालों पहले भी घट चुकी है, कई बार यह घटना सिम्डेगा के लिए नया नहीं है, होती रही है, तो विकासी विलेज लेवल चाल्ड प्रोटेक्शन कमीटी होती है, जिसको वी एलसी, पीसी कहते हैं, फिर उसके उपर वो ब्लॉक में होती है, फिर डिस्टिक में हो प्रोटेक्शन को लेकर बहुत ज्यादा अवेर्नेस वहाँ पर है नहीं कि किस तरह से होना चाहिए, जब घटना घट जाती है, उसके बाद इंटरफेस पहले से वार करने से लोग जाग रूपे, बेशक, अवेर्नेस तो बहुत ज़रूरी है, और साथ-साथ जो हमारे बर इस पी बाल में त्रिथाना का गठन किया है, इन्होंने इस पेसल एक पदादिकारे नियुक किया है, कि कोई समस्या हो इस तरह के मामले हो, लेकिन अभी सिम्डिया अपनी साइबर क्राइम को लेकर ज्यादा अवर कर रही है, तो इस सब चीजों में भी उन्हें फोकस करने लेकर आए, आपने उस लड़की को भी मदद दी, सेफ सरेंडर भी उस बचे का हुआ, और इसी तरह से सक्रिया रही है, हमारी शुब कामनाएं आपको है, इस तरह से समाज जनीत का भी काम करते रहें, और इस तरह के मुद्दों को उठाते रहें, बहुत बहुत अभी आपने विकाजी से सुना कि इस मामले में कितनी बड़ी-बड़ी लापरवाईयां हुई है और किनकिन स्तरों पर हुई है, अगर हम रवजाश शिशो के दृष्टे से देखते हैं, तो ये बड़ी राहत दाई है, ये घटना क्योंकि बच्चे का सुरक्षित जन भी हुआ और सुरक्षित समर्पन भी हुआ, उसको अबंडन करने की नौबत नहीं आई, हलांकि हालात जैसे थे, शायद ये बच्चा अबंडन हो सकता था, शायद ये बच्चा जिवित नहीं बसता, लेकिन उसके भागे में वहां अस्पताल में ही उसका जन होना लिखा था, इसलिए उसकी मा समय पर अस्पताल पहुच पाई और सुरक्षित प्रसव भी हो गया, लेकिन इससे जो जिम्मेदार लोग हैं, उनकी गल्तियां कहीं भी कम नहीं होती है, निश्य तोर पर ये कैसा मामला है, जिसमें सभी जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कड़ा से कड़ा एक्षन होना चाहिए, फिर उसमें अस्पताल परशासन है कि वहाँ पर कैसे बिना वेकल्पिक व्यवस्था किये, सभी गायनिक्स को एक साच छोटी कैसे दे दी गई, और या फिर CWC जिलाबाल सरक्षन यूनिट है, जिने तीन दिन हो गई, लेकिन बच्चे का संग्यान पॉक्सो का मामला है, इसका उनोंने संग्यान नहीं लिया, और जो पुलिस है, पुलिस को भी जो थाने की इरिया की जो पुलिस है, उनको इस मामले में संग्यान लेना चाहिए था, complainant की जहां तक बात है तो वहाँ family में से किसी को बना सकते थे वहाँ पंचायत में से किसी को बना सकते थे मामले की जानकारी उनको थी ऐसा नहीं है कि जानकारी नहीं थी तो यह केवल अपनी जिम्मेदारी से हाथ दोना है कि हमारे पास complainant नहीं है इसलिए हम केस दर्ज नहीं करें पुलिस को भी थोड़ा समवेदेंशील होना होगा इस तरह के मामले में खुद इनिशेटिव लेना होगा क्योंकि इसमें उनके पास सब थे प्रूफ भी थे गवा भी थे उनके पास तो वह आराम सी इस मामले में केस तरज कर सकती ती ते सिर्फह complaint नहीं होने को बहाना नहीं बनाया जा सकता है और सबसे इंपटन्ट उस-पनचायत की जि मेरी तये करना जरूरी है उसकी जवाब भी सुनिश्चित करना जरूरी है जिनके सामने समय पर यह मामला लेकर आया गया था लेकिन ना उन्हों ने खुद इस पर किसी तरह का कोई राहत दाई कदम उठाया इस लड़की के हित में इसके होने वाले बच्चे के हित में और ना ही किसी तरह की कोई लीगल कारवाई उस समय में सुनिश्चित की निश्चित और यह सभी इस कटगरे में खड़े हैं और सभी समरूप से दोशी हैं सभी को अपनी जिम्मेदारी का भान होना चाहिए और अपने दाईत्व ठीक से निभाने चाहिए तब कहीं जाकर हम बच्चों के लिए सुरक्षित माहुल का निर्मान कर पाएंगे मैं आपसे इजाज़त लेने से पहले अपनी वह पिल दूराना चाहूँगी कि हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए पालोला के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि यह सिर्फ एक यूट्यूब चैनल नहीं है बलकि एक लड़ाई है जो नवजात बच्चों के संग सब्सक्राइब करें तो वहां जो बेल आइकन बना हुआ है उससे दबाना ना भूले तो कि उसको दबाने से जैसे कोई नया वीडियो यहां अपलोड होगा इसकी जानकारी आपको भी मिल जाएगी यह कि एक एक वीडियो बनाने में हमें काफी मेहनत करने पड़ती है साथ बने रही है इसी अपील के साथ नवश्क्राइब